है गाइज गुड़ मॉर्निंग तो कैसी है मेरी पाड़ी योटीब फैमली आई होब आप अच्छे होंगे मैं पहुंच चुका हूं कस्यालेक में सुबह अर्ली मॉर्निंग घर से निकल गया हूं अभी बज़रें सुबह के आठ और मौसम काफी मस्त हो रखा है बढ़िया ध हूं और आज हमें जाना है दोस्तों मजेडा की एक साइट पर जहां पर नई साइट है वहाँ पर भूंभी पुजन आज होने वाला है ओनर आये हुए हैं अभी अमीद भाही भी आ जाता है घर से सारा सामान लेके उसके बाद निकलना भटेलिया की तरफ तो करता है अपना दोस्तों अभी मैं हूं नीलकंठ रेस्टोरेंट जो कसले मार्केट में है उसके छत में और अमीद भाही का वेट कर रहा हूं हमने जाना है भटेलिया मार्केट में थोड़ा बहुत सामान लेना है पूजाबाट का उसके बाद चलेंगे मजेडा साइट पर आपको नई अधरसांत में भूमी पूजन दिखाऊंगा जो नई साइट पर भूमी पूजन होने वाला है और मेरे पीछे सिवालाई मंदीर तो मैं हूं नीलकंठ रेस्टोरेंट की छत में यहां से भी मौर्णी में खूबसुरत नजारे आ रहे हैं मैं पहले वह आपके सांद करता हू हैं और यह हमारे सामने में भूले नात बाबा का मंदीर और इसके पीछे जस्ट जो पहाड दिखाई दे रहा है वह है मुक्तिस्व टेंपल उसकी टॉप में है मैं मार के कर रहा हूं तो नजारे काफी सांदार आ रहे हैं मैं एक बार नजारे दिखाता हूं अब दोस्तों हम पहुंच चुके हैं भटेले मार्केट में अभी जिस सौप में खड़े हैं यहां से लेते हैं मिठाई और बगलवाली सौप से हमने थोड़ा बहुत और पूजा पाट का सामान लेना है तो सामान लेके उसके बाद निकलेंगे कच्चलेक और कच्चलेक से फिर सिधे मजेडा साइट पे तब तक ओनर भी आ जाएंगे इस सौप से ले रहे हैं अभी हम मिठाई और ये है भटेले मार्केट का नजारा सुबह के टाइम में सांत माहुल बना हुआ है धीरे धीरे होगे भी आ रहे हैं मौर्णिन के टाइम में तो सामान लेता है फिर निकलते हैं यहां से कच्चलेक में भटेलियसका अर चुकए है सामने आगे है Gothic तो फाइनली दोस्तों हम मजेडा पे पहुंच चुके हैं उस जगर पे पहुंच चुके हैं जहां पर हमारा भूमी भूजन है गाड़ी हमने यहां पर पार कर दी सामान सारा निकाल लिया है और बांकी लोग आगे पंडी जी अमित भाई लोग और एक दो लोग और है वह जारे काफी सांदार आते हैं यहां से भी अभी सुब्य का महौल है यहां यह में रोड है जहां पर मैं खड़ा हूं यह आगे को जारिया परवड़ा को और यहां से लगभग आगे लगभग सौ मिंटर पैदल में इन्होंने जमीन ले रखे और रास्ता कुछ इस प्रकार ह इसमें रोड बनने के चांसेज हैं अगर यह खुद प्रयास करें तो रास्ता तो है यहां से पूरा देखिए दोफतो एक बैग मैंने पर उठा लिया है मैं चल रहा हूं लेंड के पास में ओनर भी आ जाते हैं ओनर का वेट है ओनर आ जाते हैं फिर भूमी पूजन इस्ट व्यू देखिए काफी सांत एरिया है और काफी बढ़िया व्यू सामने चकुटा का व्यू देखने को मिल रहा है और यहां पर देखिए पास में पंडिजी लगे हुए अपने तैयारी में तैयारी कंप्लीट होती है फिर पूजा सुरू होती है और मैं आपको पूजा दि ऑि फूजा सुरू होती हिए उम्हा स्थी नों मितामस्य नंभा शास्थी दिव्या दृति नार्मड़ा स्थे पुक्रते वे सुदेतुना स्थे वायुमुभप्र्वामाहे सोमम् स्थे वानशीयस्वति प्रहस्त्र पेश्पषभण्ग्ंश्वत्र स्वत्पति संकर भगवांजी का ध्यान कर लेंगे शुगंधिम पुष्टि वर्धनम मुरुवा रुकमेत बंदनात मिर्त्योर मोक्सेत माम्रतात करेचरण कृतम्वा कायजम कर्म जम्वा स्रमानेयने जम्वा माने सम्वा पराधम वहितम वहितम्वा वह संभव ओमश्री उमा संकरा भ् पूल के अपने कुल देवी का ध्यान कर लेना है भगवती माता का ध्यान कर लेना है सर्व मंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरन्डे क्रम्भगे गवरी नारायनी नमोस्तुदे सर्णा गत दी नार्तम परित्राय परायनी सर्वरक्षा हरो देवी नारायनी नमोस्तुदे जैंते मंगलाकाली भद्रकाली कपालनी दुर्गाक्षिमा शिवाधात्री स्वाहा सुधार मोस्तुदे गोमस्रे महाकाली महागोरी भगवती गर्दम्विकाईये नमाहा मंत्र प्रवांग वस्तांग गतुवबी तुन्डरी काक्षाई सब रानताम सुचि दोनों हाथ उन्गाजलिया ऐसे श्परस करने हैं समस्क कीर तोंग आ जोनी पेंदे नाव लेजरीं और अधिने गणी इभास तुन्डरी नेवाव और निश्पर नाव दृष्णवेलों अधिन्यकाव करें संद्मू При नहीं आदेश देवादी देवाई नाथ रश्नेल रसा नजमृ नामशाय दिजार शापमृ नम अमी रामम रगुमचनातम मनु जवं मारुद दुल्ल वेकमृ जितें प्र्यंबुद्धिमताम वरिस्टम वातात्म जम्हा नजेवध मुख्यमृ श्री राम दूतं शरणं प्रपद्या विगन विच्छेत हेतुर येदि वडुगनात शिद्धिया साध्यकानां। द्रंदा तीतं गगन सत्रिसं एगवन्लं शुवांगं लक्षमी कांतं कमलनेनं गभुषमी कांतं कमलनेनं एकं नित्यं भिमलवत्यनं सर्वधे साक्षिभूतं भावा पीतं प्रिगुर्रहितं सद्गुरुम् तमनवामी अज्यान तिमिनान। आरे देसे गता कहेंट प्रिगुर्ण करने। रुपार यह ज्यासर आरे प्रिगुर्ण कुम्पलेट भी और जो उनर है बहुदा है भी उपर यहां पर देवी माता का माभगोती का मंदिर है तो इनके लेंड के पास में ही पढ़ता है तो वहाँ पर भी अपनी कुझा पार्ट करने जलाने और प्रसाद उगरे चड़ाने के लिए हैं तो मैं एक बारी लेंड समझा देता हूं आपको यह जो लेंड है आप देख रहे हैं आग लाई आपको दिख रहे होगी तो यह इनकी लेंड एक खेत है एक है है いる मस्त सामने देखने को मिलता है और अब ander देखने को मिलती है अभी जिस खेत में पूजापार्थ हमारी कंप्लीट हो चुकी है और रोट से आने के लिए लगबख इनका यह आर्सी सी रहने जो लगबख चार फिट का रास्ता है यह इनके रास्ता लेंड पर आता है यह वाले पिलर से एक खेत यह है एक जिसमें अभी पूजा हो रही एक खेत नीचे है और आगे यहां तक इनके लेंड है काफी सांदार नजारे देखने को मिलते हैं इस लेंड से भी तो पूजाबाट हो गी है तो यहां से निकलें गया चकुटा के लिए दोस्तों दोपहर क खिजगना एकदम जो उसका डर है वो खत्म हो जाए तो देखते हैं साम तक यहां पर कितना काम होता है और उसके बाद निकलेंगे घर को आज दिन भर भी काफी दोड़ा भागी होगी सुबे से ही तो फैनली दोस्तों साम हो चुकी है पहाड़ों में संसेट हो चुका है मैं हूँ अभी बालाजी रेस्टोयन पे उसकी छट पे हूँ और मैं यहां से आपको मुक्तिसर घाटी के नजारे दिखाता हूँ काफी बहतरी नजारे आ रहे हैं अभी साम के समय में साम का मौसम भ साम ने हमारा सिवा लई भोलेनाद बाबा का मंदीर तो साम हो चुकी है पहाड़ों में तो अब निकलेंगे हम घर को दोस्तो पहाड़ों पे हो चुकी है साम और उपर देखिए घाटी में एकदम पहाड़ के बीच से चाद निकलता हुआ दिखाई दे रहा है काफी सुन्दर नजारा देखने को मिल रहा है ये देखिए तो ये था हमारा दिनधर का ब्लोग आई होब आप लोग को अच्छा छुकी है दिल्ग प्लोग को अचुकी है सेफिए कर दो टो इसके यार है लो चुकी है में एकदम झाना है साम आई है उलास है आया है कर द homelessप और देखिए और दोग घ। घूलाई है कर दो दो आना है कर दो देखिए यारा दो दो छो